हाँ, सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब। आज हम लोग बात करने वाले हैं कि आपको एक परफेक्ट COURSE किस तरह से अपना चूज करना चाहिए और एक परफेक्ट अपना CAREER किस तरह से चूज करना चाहिए अगर फिलहाल आप ट्वेल्थ क्लास के अंदर हैं तो। अब देखिए, मुझे गाइडेंस देते हुए स्टूडेंट्स को लगभग चार से पाँच साल हो चुके हैं एंड जितने भी स्टूडेंट्स हैं मुझे पता है कि यार स्टूडेंट्स की किस तरह की क्वेरीज होती है ट्वेल्थ क्लास के अंदर, एक स्टूडेंट किस तरह से फील करता है चीज़ों को। तो मुझे लगा कि यार इस पर हम लोग वीडियो बनाते हैं कि किस तरह से आपको एक अपना परफेक्ट CAREER, अपना परफेक्ट COURSE चूज करना चाहिए। अब देखिए, ऐसी वीडियो मैंने एक और अपलोड की थी, जो हमारा एक और चैनल है सीयूसेट प्रिपरेशन, उस पर भी अगर आपने वो भी नहीं देखी वो भी आप देख सकते हो। तो मुझे लगा कि यार इस चैनल पर हमारी कुछ ऐसी ऑडियंस है जो लिटरली कंफ्यूज होगी इस चीज़ को लेकर, तो इस चैनल पर भी हम अपलोड करते हैं। और हाँ, अगर आप सीयूसेट का एस्पायरिंग स्टूडेंट हैं तो चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दिया है। तो चलिए बात करते हैं कि किस तरह से आप चूज़ कर सकते हो। अब देखिए, आपको पता होगा कि यार जब भी आप ट्वेल्थ क्लास के अंदर होते हो तो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन्स होती है। पेरेंट्स बोलते हैं कि भाई तू ये वाला COURSE कर ले, पड़ोस के अंकल के लड़के ने किया था वो आज बढ़िया पैकेज ले रहा है, बढ़िया उसकी सैलरी लग चुकी है तो तू भी ले ले। इसके अलावा आपके जो सिबलिंग्स होते हैं वो आपको अलग से राय देते हैं, आपके दोस्त आपको अलग से इन्फ्लुएंस करते हैं, आपका अलग मन चल रहा होता है कि मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है। सोसाइटी का प्रेशर अलग से होता है। मान लीजिए टेंथ क्लास में अगर आपने आर्ट्स ले ली तो सोसाइटी सोचती है इसको तो कुछ भी नहीं आता है, ये तो मतलब एकदम रद्दी आदमी है। अगर आपने साइंस ले ली तो सोसाइटी सोचती है यार ये तो एकदम टॉपर आदमी है। आपने कॉमर्स ले ली तो सोसाइटी सोचती है कि यार चलो साइंस ज़्यादा मुश्किल हो रही थी, आर्ट ज़्यादा ईजी हो रही थी तो उसने कॉमर्स ले ली होगी। तो अलग अलग तरह के अलग अलग पर्सपेक्टिव्स होते हैं लोगों के, राइट। तो आपको फिलहाल क्या करना है अगर आपको नहीं पता कि भाई कौन सा CAREER मेरे लिए सही है, कौन सा COURSE मेरे लिए सही है, तो आज हम उस पर बात करने वाले हैं। अब देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि जितने भी स्टूडेंट हैं फिलहाल ट्वेल्थ क्लास के अंदर वो तीन सिचुएशंस के अंदर होते हैं, राइट। तो मैं यहां पर आपको <clears throat> तीन सिचुएशन बताता हूं। सबसे पहली होती है वो स्टूडेंट जिन्हें अवेयरनेस होती है अपने CAREER को लेकर के, जो अवेयर होते हैं। तो मैं यहां पर लिख देता हूं अवेयर, राइट, अवेयर। अब देखिए <clears throat> अवेयरनेस का भी डिफरेंट मतलब है। अब अगर मान लीजिए कोई टेंथ क्लास का स्टूडेंट है, फिर ट्वेल्थ क्लास का स्टूडेंट है, मुझसे पूछते हैं कि तुम्हें क्या करना है फ्यूचर में, तो ज़्यादातर स्टूडेंट नाइन्टी या फिर नाइन्टी नाइन परसेंट स्टूडेंट, मतलब एक लिमिटेड उनके पास लिस्ट होती है, उसके अंदर से बोलते हैं कि मुझे यूपीएससी करनी है, मुझे तो एमबीबीएस करनी है, मुझे आईआईटी में जाना है, या फिर मुझे एसएससी क्लियर करनी है। तो एक लिमिटेड लिस्ट होती है, उसी के अंदर से वो बोलते हैं कि हमें यही करना है। तो वो लिटरली अवेयर नहीं होते हैं। अवेयर सिर्फ वही इंसान होता है जिसको सारे के सारे ऑप्शंस के बारे में पता हो, जितने भी हजारों ऑप्शंस हैं, देन उसके बाद उसने चूज किया हो कि मुझे क्या करना है। तो रियल में जो अवेयरनेस है वो वहां से आती है। सिर्फ ये नहीं कि आपको चार पांच ऑप्शन ही बताया और आपने कहा कि मुझे तो यही करना है और मैं अवेयर हो गया हूं। अवेयरनेस सिर्फ और सिर्फ तब होगी जब आपको सब चीजें पता हो और उसके बाद आप चूज करें, राइट। तो सबसे पहले वो स्टूडेंट जो अवेयर है, दूसरा वो स्टूडेंट हम यहां पर लिख सकते हैं जो अवेयर नहीं है, नहीं है <clears throat> तो मैं यहां पर लिख देता हूं नोट अवेयर, राइट। इसके बाद तीसरे वो स्टूडेंट होते हैं जो इन्फ्लुएंस्ड होते हैं, उनके पेरेंट्स कुछ बोलते हैं, सोसाइटी कुछ बोलती है, दोस्त क्या कर रहा है मैं वो कर लेता हूं, तो इन्फ्लुएंस होते हैं कहीं ना कहीं से, या फिर प्रेशराइज भी होता है पेरेंट्स का, पेरेंट्स प्रेशराइज भी करते हैं कि तुम ये वाला COURSE करो, ये वाला COURSE करो, इसके अंदर काफी बढ़िया पैकेज है, इसके अंदर नहीं है। तो मैं यहां पर ले देता हूं इन्फ्लुएंस्ड, राइट। <coughs> तो देखिए हमारे पास तीन ऑप्शंस है, अवेयर हैं आप, या तो आप अवेयर नहीं हैं, या फिर आप इन्फ्लुएंस्ड हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको रेक्टिफाई करना होगा कि आप कहां पर स्टैंड करते हैं, क्या आप रियल में अवेयर हैं या फिर नहीं है। अगर आप नहीं है तो आप यहां पर आएंगे। इसके अलावा अगर आपको लगता है कि यार मैं तो इन्फ्लुएंस्ड हूं, मेरे दोस्त ये कर रहे हैं इसलिए मैं कर रहा हूं, मेरे पापा ने ये बोल दिया इसलिए मैं कर रहा हूं, तो आप इन्फ्लुएंस की लिस्ट में आ जाएंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको अगर आप नोट अवेयर या फिर इन्फ्लुएंस्ड है तो आपको आना होगा अवेयरनेस के सेक्शन के अंदर, यानी कि यहां से आपको यहां पर आना होगा और यहां से आपको यहां पर आना होगा। अब बहुत ही सिंपल सा तरीका है भाई अवेयरनेस के अंदर आने का। <clears throat> मान लीजिए आप एक साइंस के स्टूडेंट हैं, कॉमर्स के या फिर आर्ट्स के हैं, तो जितने भी आपके कोर्सेज हैं, हजारों कोर्सेज भाई, आप सारे के सारे एक बार रिसर्च कीजिए, कम से कम पाँच छः दिन आप लगाइए अपने लाइफ के ऊपर, क्योंकि देखो आपकी लाइफ एक डायरेक्शन में जाने वाली है ट्वेल्थ क्लास के बाद, राइट। तो इतना तो आप कर ही सकते हो कि यार आप अपने चार पाँच दिन लगा सकते हो, एक रिसर्च आप कर सकते हो कि मैं जो COURSE कर रहा हूँ, यानी कि मैं आर्ट्स से हूँ, मैं साइंस से हूँ, मैं कॉमर्स से हूँ, तो मेरे पास कितने सारे ऑप्शंस हैं। मान लीजिए आप कॉमर्स से हो, आप बीकॉम कर सकते हो, सीए करोगे, सीएस करोगे, इसके अलावा आप बीबीए कर सकते हो, बीएमएस कर सकते हो, आईपीएम में आप जा सकते हो, इसके अलावा आप होटल मैनेजमेंट भी कर सकते हो, आर्ट्स के सारे के सारे कोर्सेज आप कर सकते हैं, इसके अलावा और भी डिप्लोमा कोर्सेज है भाई, दुनिया भर की चीजें हैं। तो सबसे पहले आपको एक लंबी सी लिस्ट बना लेनी है। उस लिस्ट को बनाने के बाद आपको क्या करना है कि आपको कोई भी चार से पांच ऐसे कोर्सेज या फिर कोई करियर अपॉर्चुनिटीज आपको चूज कर लेनी है जो आपको लगता है कि यार मैं ये काम कर सकता हूं, और जो आपको लगता है कि मुझे ये तो बिल्कुल भी नहीं करना, उसको आप साइड रख दीजिए, राइट। तो आपके पास एक लिस्ट तैयार हो जाएगी चार पांच कोर्सेज की, चार पांच Career options की, कि यार <coughs> कि यार मैं ये तो कर ही सकता हूं, राइट। ओ गला काफी खराब हो गया है। <clears throat> तो अगर आपके पास वो लिस्ट तैयार हो जाती है कम से कम पांच कोर्सेज की, उसके बाद आप उसमें से एक ऐसा COURSE चूज कर लीजिए जो आपको लगता है कि यार मैं बिना पैसे की फिक्र किए कर सकता हूं। अगर मुझे चौबीस घंटे भाई पैसे नहीं मिल रहे हैं लेकिन मेरा रियल इंटरेस्ट इस चीज के अंदर है, तो आप एक काम करो, आप उस COURSE को आप चूज कर लीजिए और ट्वेल्थ क्लास के बाद उस COURSE को आप परस्यू कर सकते हैं। और उसके बाद जो आपकी जॉब लगेगी, जिस तरह का काम आपको करना होगा, अगर आपका इंटरेस्ट होगा तो डेफिनेटली आपकी लाइफ जो होगी वो एक सही डायरेक्शन में मूव कर लेगी। तो आप क्या हो जाएगा फिर, फिर आप जो नोट अवेयर थे वो आप यहां से अवेयरनेस की फील्ड के अंदर आ जाएंगे, जो आप इन्फ्लुएंस थे यहां से भी आप अवेयरनेस की फील्ड के अंदर आ जाएंगे। और मुझे लगता है कि यार अगर कोई स्टूडेंट अवेयर है तो भाई बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, अगर वो रियल में अवेयर है तो, राइट। रियल में अवेयर होना और आपको लगना कि आप अवेयर हो, दोनों में डिफरेंस है। अगर कोई स्टूडेंट रियल में अवेयर है या फिर कोई स्टूडेंट बिल्कुल भी अवेयर नहीं है और उसको पता है कि मैं अवेयर नहीं हूं, तो दोनों ही सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा फेवरेबल है। बहुत ही आसानी से आप अपना CAREER चूज कर सकते हो और बहुत ही आसानी से आप सही डायरेक्शन में जा सकते हो। लेकिन वो स्टूडेंट जो इन्फ्लुएंस होते हैं किसी भी चीज़ को लेकर के, अपने दोस्तों से, अपने पेरेंट्स से, सोसाइटी से, उनके लिए काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट होता है यार अवेयरनेस के अंदर अंदर आना, क्योंकि उन्हें लगता है कि मैं ऑलरेडी अवेयर हूं, जबकि वो इन्फ्लुएंस्ड होते हैं। तो आपको एक बार अपने चार पाँच दिन लगाने और आपको अच्छे से रेक्टिफाई करना होगा यार आप कहाँ पर हो इन दोनों के अंदर से, और उसके बाद आपको अवेयरनेस की फील्ड के अंदर आना होगा, अवेयरनेस के सेक्शन के अंदर आना होगा। सो I hope चीज़ें क्लियर हो गई हैं। <clears throat> और आप ये बिल्कुल मत करो कि यार पेरेंट बोल रहे हैं कि भाई पड़ोस के मैथ अंकल के लड़के ने ये काम किया था उसके बाद उसको वो पैकेज मिल गया तो तुम भी वो कर लो। अब आप सोच कर बताइए यार कितने परसेंट चांसेस है कि अगर आप वो काम करोगे तो आपको भी वैसी जॉब मिल जाएगी, वैसा ही पैकेज मिल जाएगा। चलो मैं मान लेता हूँ कि यार आपके पास यहाँ पर 20 से 30 परसेंट चांसेस है और आपको जॉब भी मिल गया, आपको पैकेज भी मिल गया, लेकिन कितने परसेंट ये चांसेस है कि भाई आप खुश रहोगे, आपका इंटरेस्ट उस चीज़ के अंदर होगा, वो मुझे लग रहा है कि सिर्फ और सिर्फ दो या तीन परसेंट ही चांसेस होंगे। तो अगर आपका इंटरेस्ट नहीं है तो भाई कोई फ़ायदा नहीं है उस चीज़ को करने का। सो आई होप चीज़ें क्लियर हो गई है। देखो बहुत बार स्टूडेंट ऐसा भी होता है कि <clears throat> दो या तीन कोर्सेज के अंदर कंफ्यूज होते हैं कि यार मेरा मेरा जितना इंटरेस्ट इस चीज़ के अंदर है बीबीए करने में, उतना ही इंटरेस्ट मेरा बीकॉम करने के अंदर भी है, उतना ही इंटरेस्ट मेरा बीएमएस करने में भी है। तो फिर आप एक काम करो, आप सब सबके अंदर अप्लाई कर दो, सारे के सारे एंट्रेंसेस के फॉर्म फिल कर दो, देन उसके बाद जो भी आपको टॉप कॉलेज मिलता है उसके अंदर आप एडमिशन ले लीजिए, आपके सारे के सारे क्लियर जो डाउट्स होंगे वो क्लियर हो जाएंगे, क्वेरीज क्लियर हो जाएंगी लाइफ को लेकर के। तो यही वो टाइम है जब आपको सही में सोचना होगा कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, और आपको इस फील्ड के अंदर आ जाना होगा, आपको इस सेक्शन के अंदर आ जाना होगा जहां पर अपने करियर को लेकर अवेयर होंगे, राइट। और एक चीज़ बिल्कुल लास्ट में एक चीज़ कहना चाहूँगा बहुत दिल से भाई, जितने भी स्टूडेंट्स हैं, चाहे वो टेंथ क्लास के स्टूडेंट हो या फिर ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट हो, <clears throat> अगर आपको लगता है कि यार आप अवेयर नहीं हो और आप लाइफ के अंदर फिलहाल बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो कि यार क्या होगा क्या नहीं होगा, तो बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। एक लाइन है जस्ट मूव विद फ्लो, जहां आपकी लाइफ आपको लेकर जा रही है आप उस तरह मूव करते रहिए, लेकिन आप काम करना बिल्कुल भी मत छोड़िए। एक ना एक दिन आपका क्लियर हो जाएगा कि मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है, क्योंकि लाइफ के अंदर बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज आती है। ट्वेल्थ क्लास के अंदर हो सकता है आपको बहुत सारी चीज़ें ना पता हो, जब कॉलेज के अंदर जाओगे तो और भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज आपके सामने खुल जाएंगी और तब आपको लगेगा कि यार मैं तो ये भी कर सकता हूँ, मैं तो वो भी कर सकता हूँ। तो अगर आप अवेयर नहीं है तो भी कोई इशू नहीं है, लेकिन हाँ आपको ये पता होना चाहिए कि भाई मैं अवेयर नहीं हूँ। आपको ये नहीं लगना चाहिए कि मैं तो अवेयर हूँ जबकि आप अवेयर ना हो। सो <coughs> छोटी सी वीडियो थी, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हम, हमारा एक और चैनल है सीयूसेट प्रिपरेशन का, आप उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। और वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। आप आज से ही अपने चार पाँच दिन अपने डिवोट करो अपने करियर को लेकर के, रिसर्च करने को लेकर के। सो वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।